गाइस क्या गदर थिरी मूवी से क्या आप लोग थोड़ा बहुत इस्पैर है या फिन नहीं गदर थिरी से अगर इस्पैर है तो ये चीज़ जरूर समझ के होंगे गदर टू में हमें जो दिखाया गया साइद उमीद है गदर थिरी में हमें न दिखाया जाए सनी देवल इस movie को ले करके यानि राजी तो हो गए 500 करोड अमाउंट बताया जा रहा है लगवग 500 करोड में बनाई जाएगी इस पार गदर 3 अगर गदर 3500 करोड में बनाई जाती है तो अमीद है इस गदर 3 में सनी देवल का धाई कि लो का हात है सब्हुंक का मिल सकता है जो कि श हैट गदर 2 में हमें उतना भयानक रोल नहीं देखने को मिला सनी देवल का तो भाई अद्यको सनी देवल का कभी भी कोई भी पिचर में कर देखो अगर धाई की लोग का हाथ वो एक्सल्स गरजने वाली स्टीन जादा नहीं देखने को मिली तो भाई पूरी तरह से मिर्च मसाला खराब है यानि कि पूरी तरह से हमारा पैसा वेश्ट है सिनेमा घर मे वही चीज हमें सायद को गदर टू में दिखा दी गई थी यानि नाम के ब्रैंड पर गदर टू कमाई तो कर लिया था लेकिन उतनी अच्छी ओपनियस नहीं दे पाई थी जितनी अच्छी सायद हम उमीद कर रहे थे इसलिए गदर टू से थोड़ा मिराज जरूरी हुए हाल में ही इसकी महीने दोस महीने के अंदर सायद गर्दर टू की सूटिंग भी चालू की जा सकती है जो की काफी अच्छी अपनी रिस्पोस्बिल्टी छोड़ते हुए नजर आएगी इसमें अनिसा पटेल का भी रोल होगा लेकिन उतना वैतरी नहीं जैसे के हमें गदर में पूरी तरह से दिखाएगा पूरी सौंग में मूवी निकाल दी गई तो इसलिए सौंग का लेवल जो है पूरी तरह से कम होगा और अच्छी मूवी होने वाली है गदर थी बहुत अच्छी रिस्पोस्बिल्टी भी देते हुए नजर आएगी इसलिए लोग काफी क्या सोसते गदर थी मूवी के बारे में हमें चोटे से कमेंड़ में बड़ी से जरूर लिखिएगा क्योंकि गदर थी मूवी जो है अच्छे मुद्दे पर बन रही है यानि कि जैसे हिंदुस्तान और पाकिस्तान के एक लड़ाई पर दरसाई जाती है कभी भी यानि कि ग जरूर बताईएगा